हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 कैसे इंस्टॉल करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, विंडो 11 इंस्टॉल करना है। जैसे आप विंडो 11 इंस्टॉल करते हैं उस तरह से आपको विंडो 11 इंस्टॉल करना शुरू कर देना है। चलिए आपको मैं करके दिखाता हूँ।
विंडो इंस्टॉलेशन होने के बाद लास्ट में इस तरह से विंडो आता है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद ये कंट्री आ जाएगा। अब आप अपने हिसाब से यहाँ पे जो भी कंट्री सेलेक्ट करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको यस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आप अपने हिसाब से कीबोर्ड का लेआउट यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको यस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद इस तरह से सेकंड कीबोर्ड का लेआउट सेट करने के लिए आएगा, तो आपको क्या करना है, इसको अभी स्किप कर देना है, या नहीं तो आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं तो ऐड भी कर सकते हैं, इसको बाद में भी ऐड करना चाहते हैं तो बाद में भी ऐड कर सकते हैं। अभी हम इसको यहाँ पे स्किप करेंगे। इसके बाद यहाँ पे अपडेट चेकिंग करना शुरू कर देगा।
इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आप यहाँ पे अपने डिवाइस का नाम रख लीजिएगा, जो भी आप नाम रखना चाहते हैं यहाँ पे आपको डिवाइस का नेम टाइप कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। अब आपको इस तरह से विंडो आ जाएगा। अब आप यहाँ पे क्या चीज़ के लिए यूज़ करना चाहते हैं, यदि आप पर्सनल के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो आप पर्सनल सेलेक्ट कर सकते हैं, या नहीं तो आप वर्क या ऑफिस के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे वर्क ऑफिस सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं अपने केस में पर्सनल के लिए यूज़ कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं पर्सनल सेलेक्ट कर रहा हूँ। आप अपने हिसाब से यहाँ पे दोनों में से कोई एक सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से साइन इन करने के लिए बोल रहा है। तो आप बिना माइक्रोसॉफ्ट के अकाउंट से यहाँ पे आप कैसे साइन इन कर सकते हो वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको साइन इन ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद इस तरह से यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिख जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा ऑफलाइन अकाउंट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, स्किप फॉर नाउ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नाम टाइप कर देना है, जो भी आप यूजर नेम रखना चाहते हैं वो नाम यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। इस तरह से आप यहाँ पे नाम टाइप कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यदि आप पासवर्ड रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप पासवर्ड टाइप कर लीजिएगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा। तो अब आप यहाँ पे इसको ऑफ भी कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसको ऑन रखना चाहते हैं तो आप ऑन भी रख सकते हैं। मैं अपने केस में इसको हमेशा ऑफ रखता हूँ, तो इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे ऑफ करता हूँ। आप यहाँ पे अपने हिसाब से यहाँ पे देख के इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद फिर से यहाँ पे चेकिंग फॉर अपडेट लिखा हुआ आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है।
इसके बाद आप देख रहे हैं इस तरह से इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद डेस्कटॉप आ जाएगा। अब आप यहाँ पे अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। अब आप यहाँ पे अपने हिसाब से यूज कर लीजिएगा। आप देख रहे हैं ये विदाउट माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से ये इंस्टॉल हो चुका है। यदि आप इसको चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप राइट क्लिक करके यहाँ पे सेटिंग पे जाके आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा लोकल अकाउंट। आप देख रहे हैं बिना माइक्रोसॉफ्ट के अकाउंट से ये साइन इन हो चुका है, यानी बिना माइक्रोसॉफ्ट के अकाउंट से ये इंस्टॉल हो चुका है। तो इस तरह से बिना माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से आप विंडो 11 इंस्टॉल कर सकते हैं। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.